Hello friends and student, biochemistry BP two zero three T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट वन में Structure of RNA के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हमारे आरएनए का स्ट्रक्चर यहाँ पे कैसा होता है, आरएनए का स्ट्रक्चर हमारे डीएनए के स्ट्रक्चर से किस तरह से अलग होता है और हमारे आरएनए के कितने टाइप्स होते हैं, जिसमें हम लोग mRNA, tRNA और rRNA के बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये अगर हम लोग आरएनए के स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं तो इसके यहाँ पे पहले के वीडियोस में हम लोगों ने जो हमारे डीएनए के स्ट्रक्चर है उसके बारे में डिटेल में बात कर लिया है। तो आज इस वीडियो में हम लोग अपने आरएनए के स्ट्रक्चर के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि हमारे आरएनए यहाँ पे एक्चुअली में क्या होते हैं। तो ये हमारे जो होते हैं राइबोन्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, उनके सिंपली जो पॉलीमर्स है वो हमारे यहाँ पे आरएनए होते हैं। और ये जो हमारे होते हैं राइबोन्यूक्लियोटाइड्स, ये यहाँ पे कह सकते हैं फाइव डैश हमारा वो थ्री डैश एंड the मतलब फाइव डैश जो फास्फोडाइस्टर ब्रिज होता है उसके थ्रू आपस में ये हमारे जो होते हैं राइबोन्यूक्लियोटाइड्स, ये आपस में यहाँ पे कनेक्टेड हमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा यहाँ पे होता है फास्फोडाइस्टर हमारा ब्रिज होता है, उसके एक तरह से बारे में हम लोगों ने लास्ट वीडियो में डीएनए के स्ट्रक्चर में वहाँ पे बात किया था। तो उस कंडीशन में क्या होता था कि जो भी हमारा उस प्लेस पे अगर हम डीएनए के बारे में बात करते हैं तो उसमें जो हमारा पेंटोज वहाँ पे होता है वो शुगर, वो हमें वहाँ पे डीऑक्सी जो राइबोज है वो देखने को प्राप्त होता है। और उसमें जो हमारी वो तीसरी एक तरह से कार्बन की पोजीशन है और जो हमारी पांचवी जो हमारी कार्बन की जो पोजीशन है वहाँ पे हमें एक तरह का फास्फोडाइस्टर जो ब्रिज है वो अपने स्ट्रक्चर में वहाँ पे देखने को प्राप्त होता था। और इस कंडीशन में जो भी हमारा वहाँ पे पेंटोज वो शुगर था उसका जो हमारा था फर्स्ट प्लेस, उस पर हमें वहाँ पे जो हमारे होते हैं कह सकते हैं नाइट्रोजनस बेस होते हैं वो हमें वहाँ पे अटैच होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो ऐसा ही स्ट्रक्चर हमारे यहाँ पे जो आरएनए होता है उसका भी है। तो अगर हम लोग आरएनए का जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो इस कंडीशन में हमें यहाँ पे एक प्रकार की हेलिक्स ऑफ the sugar और जो फास्फेट है उसकी यहाँ पे हमें हेलिक्स जो है यहाँ पे स्ट्रक्चर में यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है। तो ये है हमारा ये, ये है हमारा जो हमारा वो शुगर है और जो हमारा पेंटो फास्फेट होता है उसके एक तरह से वो बीच में हमें यहाँ पे एक तरह की हेलिक्स इसमें देखने को प्राप्त होती है। और जो हमारे नाइट्रोजनस बेस होते हैं वो हमें इसमें यहाँ पे जो है वो कनेक्टेड इसमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर हम लोग इस तरह से बात करते हैं तो जो हमारा आरएनए का स्ट्रक्चर होता है वो हमारे डीएनए का जो स्ट्रक्चर था उससे काफ़ी हद तक हमें सेम देखने को प्राप्त होता है। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं कि आरएनए और डीएनए के स्ट्रक्चर में कहाँ कहाँ पे हमारे अंतर होते हैं, क्या क्या यहाँ पे जो डिफरेंस है वो होते हैं, तो आइए इस वीडियो में हम लोग एक एक करके इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो अगर एग्जाम में आपसे आपसे ये पूछा जाता है कि आरएनए और जो डीएनए है उसमें क्या अंतर होते हैं, तो आप आसानी से ये जो हमारे डिफरेंसेस हैं इनको एग्जाम में लिख सकते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे अंतर है, सबसे पहले जो हमारा वहाँ पे होता है पेंटोज हमारा शुगर होता है, उसके एक तरह से बेसिस पे हम लोग अपने जो आरएनए है और हमारे जो डीएनए है उसको यहाँ पे किस तरह से एक तरह से अलग करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारे यहाँ पे आरएनए होते हैं उसमें जो हमारा होता है कह सकते हैं शुगर है वो हमारा होता है राइबोज होता है, इसीलिए इसको हम लोग जो आरएनए के नाम से इंडिकेट करते हैं। और जो हमारा डीएनए होता है उसमें हमें डीऑक्सी जो हमारा राइबोज शुगर है वो अपने डीएनए में देखने को प्राप्त होता है। तो ये जो हमारा यहाँ पे स्ट्रक्चर है, ये हमारा स्ट्रक्चर है, that is the structure of the ribose. तो इस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पे जो हमारा अगर हम देखते हैं तो ये हमारा होता है that is called the first position, ये है हमारा होता है सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये हमारी जो पांचवी एक तरह से पोजीशन है वो होती है। तो इस कंडीशन पे क्या होता है कि जो हमारी वो सेकंड यहाँ पे होती है पोजीशन, वो हमें उस प्लेस पे यहाँ पे OH ग्रुप अगर देखने को प्राप्त होता है तो वो हमारा जो होता है sugar that is called the ribose. और इस कंडीशन में अगर जो हमारा एक तरह से OH है उसके एक तरह से वो प्लेस पे यहाँ पे OH अगर यहाँ पे हट जाता है, या हम सिंपली कह सकते हैं कि O अगर यहाँ से हट जाता है और खाली H यहाँ पे अगर एक तरह से रह जाता है तो जो हमारा स्ट्रक्चर फॉर्म होता है वो सिंपली हमारा डीऑक्सीराइबोज वहाँ पे कहलाता है। और जो हमारे आरएनए है उनमें हमें यहाँ पे जो राइबोज शुगर है वो देखने को प्राप्त होता है, और जो हमारे डीऑक्सी और जो हमारे डीएनए है उसमें हमें यहाँ पे डीऑक्सी राइबोज शुगर सिंपली देखने को प्राप्त होता है। अब हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से बात कर लेते हैं जो हमारे नाइट्रोजनस बेस होते हैं उसके बेसिस पे हम लोग किस तरह से अपने आरएनए को डीएनए से अलग कर सकते हैं। तो जो यहाँ पे हमारा होता है पायरिमिडीन, अगर हम लोग यहाँ पे उसके बारे में बात करते हैं तो इसके पहले हम लोग जो हमारा होता है प्यूरिन, हम लोग यहाँ पे उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारा प्यूरिन है उसमें जो हमारा एडेनिन और हमारा ग्वानिन होता है वो हमें आरएनए डीएनए दोनों में देखने को प्राप्त होता है। और अगर हम लोग जो हमारा पायरिमिडीन है उसमें हमारा एक जो होता है नाइट्रोजनस बेस जो कि कहलाता है साइटोसिन, वो भी हमें आरएनए और डीएनए दोनों में देखने को प्राप्त होता है। बट जो हमारा यहाँ पे दूसरा होता है पायरिमिडीन, वो हमें जो हमारा आरएनए है उसमें हमें यहाँ पे जो होता है कह सकते हैं यूरेसिल, वो हमें अपने स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है। बट जो हमारा डीएनए है उसमें हमें जो हमारा थाइमिन है वो सिंपली हमें देखने को प्राप्त होता है। तो अधिकतर हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो भी हमारा आरएनए है उसमें जो हमारा पायरिमिडीन है वो होता है that is the uracil. और अगर हम लोग डीएनए के बारे में बात करते हैं तो उसमें जो हमारा होता है पायरिमिडीन वो हमारा थाइमिन सिंपली यहाँ पे होता है। तो इस तरह से हम लोग आरएनए और डीएनए को यहाँ पे अलग कर सकते हैं। कुछ एक्सेप्शनल हमारे केस होते हैं वो जिसमें हमें जो आरएनए है उसमें थाइमिन भी देखने को प्राप्त होता है। तो इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। उसके बाद में जो हमारा स्ट्रैंड होता है या जो हमारा वहाँ पे हेलिक्स होता है, जो है उसके यहाँ पे बेसिस पे भी हम लोग आरएनए और डीएनए को आराम से अलग यहाँ पे कर सकते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा डीएनए का स्ट्रक्चर था, अगर हम लोग वहाँ पे उसके बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे हमें जो स्ट्रक्चर है उसमें वहाँ पे डबल हेलिक्स देखने को प्राप्त हो रहा था। बट जो हमारा आरएनए होता है इसमें हमें यहाँ पे जो हमारा वो न्यूक्लियो जो हमारा होता है कह सकते हैं पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, उनका यहाँ पे सिंगल स्ट्रैंड हमें अपने आरएनए में यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। और ये जो हमारे होते हैं वो सिंगल स्ट्रैंड के हमारे यहाँ पे आरएनए होते हैं, वो वहाँ पे कह सकते हैं कुछ प्लेस पे वो वहाँ पे फोल्ड हो जाते हैं, वो जिसके कारण कि वो वहाँ पे वो डबल स्ट्रैंड का स्ट्रक्चर भी हमें वहाँ पे जो है शो करते हैं। बट जो हमारा आरएनए है अगर बेसिकली बात करते हैं तो ये यहाँ पे जो हमारे होते हैं पॉलीन्यूक्लियोटाइड उनके सिंगल स्ट्रैंड यहाँ पे होते हैं। उसके बाद में अगर जो हमारा होता है यहाँ पे चारगाफ्स रूल, उसके अगर बेसिस पे अगर हम लोग आरएनए और डीएनए को यहाँ पे अलग-अलग अगर यहाँ पे करना चाहें तो जो हमारे डीएनए होते हैं उनमें हमारा जो डबल स्ट्रैंड है वो होता है, जिसके कारण कि वो हमारा जो होता है वो चारगाफ्स रूल उसको यहाँ पे सिंपली जो है वो वो वहाँ पे उसको फॉलो करते हैं। बट अगर हम लोग यहाँ पे आरएनए के बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारा जो स्ट्रैंड है वो हमें वो सिंगल स्ट्रैंड एक तरह से देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि उसके अंदर जो हमारा होता है प्यूरिन और हमारा जो होता है पायरिमिडिन, उसमें हमें वहाँ पे जो हमारा स्पेसिफिक हमारा रेशियो होता है वो हमें अपने आरएनए में देखने को प्राप्त नहीं होता है। तो इसके जो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने जो हमारा होता है चारगाफ्स रूल उसके बारे में बात किया था, तो उसमें ये क्या था कि जो हमारे डीएनए होते हैं उसमें क्या होता है कि जो हमारा एडेनिन है और जो हमारा थाइमिन है उसकी क्वांटिटी इक्वल होती है, और जो हमारा होता है कह सकते हैं ग्वानिन है और जो हमारा साइटोसिन है उसकी क्वांटिटी हमें हर हमारे डीएनए में सेम देखने को प्राप्त होती है। ये हमारा जो रूल है that is called the Chargaff's rule, और यह हमारे डीएनए के ऊपर तो अप्लाई होता है, बट जो हमारे आरएनए होते हैं वो इस रूल को फॉलो यहाँ पे सिंपली नहीं करते हैं। तो इस तरह से हम लोग अपने आरएनए और डीएनए को यहाँ पे अलग-अलग कर सकते हैं। उसके बाद में अगला जो हमारा यहाँ पे वो डिफरेंस है कि जो भी हमारे एक तरह से हमारे आरएनए होते हैं वो हमारे जो एल्कलाइज होते हैं उनसे वहाँ पे उनकी हाइड्रोलिसिस से वहाँ पे वो ससेप्टेबल होते हैं, या हाइड्रोलिसिस एल्कलाई के थ्रू हमें आरएनए की देखने को प्राप्त हो सकती है। तो अगर हम लोग इस कंडीशन में बात करते हैं तो जो हमारे एल्कलाई होते हैं वो हमारे आरएनए जो होते हैं उनकी जो हाइड्रोलिसिस है उसको वहाँ पे करने का एक तरह से काम करते हैं, और वहाँ पे वो कैसे हम कह सकते हैं वो टू थ्री साइक्लिक डाइस्टर को यहाँ पे फॉर्म करने का सिंपली काम करते हैं। और ऐसा इसलिए होता है वो क्योंकि जो हमारा यहाँ पे स्ट्रक्चर होता है उसमें हमें जो होती है वो सेकंड हमारी पोजीशन है वहाँ पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है, जिसके कारण कि एल्कलाई जो है वो हमारे आरएनए को यहाँ पे हाइड्रोलाइज आसानी से कर सकते हैं। तो अगर हम लोग स्ट्रक्चर में आते हैं तो अगर ये हमारा स्ट्रक्चर है, इसमें अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो ये हमारी है फर्स्ट जो पोजीशन है, ये हमारी वो दूसरी है, ये तीसरी, ये चौथी है और ये हमारी पांचवी। तो जो हमारा यहाँ पे दूसरी पोजीशन है इस पे हमें OH ग्रुप देखने को प्राप्त होता है, जिसके कारण कि एल्कलाई यहाँ पे आके जो हाइड्रोलिसिस है वो आसानी से यहाँ पे कर सकते हैं। इस ग्रुप के कारण हमें अपने आरएनए में हाइड्रोलिसिस एल्कलाई के द्वारा देखने को प्राप्त होती है। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे अंतिम है एक तरह वो डिफरेंस है वो है हमारा जो हमारा होता है आर्सेनॉल की कलर रिएक्शन होती है, वो हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं आरएनए को सिंपली आइडेंटिफिकेशन जो आइडेंटिफाई यहाँ पे करने के लिए। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारे आरएनए होते हैं उसमें जो हमारा वो शुगर है that is the होता है वो राइबोज, और इसकी जो हमारी होती है कह सकते हैं प्रेजेंस होती है वो हमारी हम कह सकते हैं आर्सेनॉल की जो हमारी जो हमारी वो कलर रिएक्शन है उसको हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं आरएनए को सिंपली आइडेंटिफाई यहाँ पे एक तरह से करने के लिए, क्योंकि इसके अंदर जो हमारा राइबोज है वो वहाँ पे होता है, तो ये हमारे आर्सेनॉल के साथ में एक कलर रिएक्शन हमें सिंपली यहाँ पे शो करता है। अब हम लोग यहाँ पे आरएनए के जो टाइप्स हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे आरएनएज होते हैं उनके बारे में बात करते हैं तो ये मेजर तीन टाइप्स के हमें देखने को प्राप्त होते हैं, जिसमें हमारा सबसे पहला है that is called the messenger RNA, और इसको हम लोग mRNA से सिंपली इंडिकेट करते हैं, और ये हमारे टोटल जो आरएनए है उसका फिफ्टी टू टेन परसेंट हमें देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में हमारा दूसरा है that is called the transfer RNA, इसको हम लोग सिंपली tRNA से इंडिकेट करते हैं, और ये हमारे टोटल आरएनए का दस से बीस परसेंट हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। और अंतिम है that is called the ribosomal जो आरएनए होते हैं, जिसको हम लोग rRNA के नाम से इंडिकेट करते हैं, और ये हमारे टोटल जो आरएनए है उसका यहाँ पे फिफ्टी टू एट्टी परसेंट हमें यहाँ पे rRNA देखने को प्राप्त होते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग एक एक करके इन तीनों आरएनए के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला है that is called the messenger RNA, जिसको हम लोग mRNA के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे होते हैं यूकैरियोट्स होते हैं, उसमें जो हमारे होते हैं हम कह सकते हैं वो न्यूक्लियस उसका जो वहाँ हमारा होता है उसमें जो हमारा mRNA है उसकी हमें सिंथेसिस यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है। और स्टार्टिंग में ये हमारे हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए के नाम के रूप में यहाँ पे सिंथेसाइज होते हैं, इसको हम लोग एचएनआरएनए भी यहाँ पे कहते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब हमारे जो होते हैं एचएनआरएनए वो उस प्लेस पे जब जो है सिंथेसाइज होते हैं, तो जो हमारे एचएनआरएनए है उनकी जब यहाँ पे प्रोसेसिंग होती है तो फिर वो यहाँ पे फंक्शनल आरएनए को हमारे जो है यहाँ से करते हैं वो लिबरेट करते हैं। और जब हमारे जो यहाँ पे होते हैं फंक्शनल हमारे mRNA है वो जब हमारा जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर वहाँ पे इंटर करते हैं तो वो उस जो हमारी होती है प्रोटीन सिंथेसिस की हमारी प्रोसेस होती है उसमें ये सिंपली यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं। तो अगर हम लोग आसान तरीके से बात करते हैं तो जो हमारे होते हैं यहाँ पे यूकैरियोट, उसमें जो हमारा mRNA है उसकी जो सिंथेसिस है वो हमें यहाँ पे न्यूक्लियस में देखने को प्राप्त होती है। स्टार्टिंग में जो फॉर्म होता है वो हमारा यहाँ पे हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए होता है, एचएनआरएनए होता है। और एचएनआरएनए की जब यहाँ पे प्रोसेसिंग होती है तो हमारे फंक्शनल mRNA यहाँ पे लिबरेट होते हुए हमें देखने को प्राप्त होते हैं। और ये जो हमारे फंक्शनल mRNA है, ये जब हमारे साइटोप्लाज्म में इंटर करते हैं तो ये हमारे प्रोटीन सिंथेसिस की जो प्रोसेस है उसमें यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे mRNA है उनके बारे में बात करते हैं तो इनका जो हमारा होता है मॉलिकुलर वेट वो हमें हाई इनका देखने को प्राप्त होता है और इनकी जो हाफ लाइफ है वो हमें शॉर्ट यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे जो हमारा होता है mRNA उसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं तो जो हमारे होते हैं कह सकते हैं यूकैरियोटिक हमारे होते हैं यहाँ पे mRNA, उसका जो वहाँ पे होता है फिफ्थ हमारा वो टर्मिनल एंड होता है, उस पर हमें एक प्रकार का कैप अपने स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है। तो इस प्लेस पे जो हमारा डायग्राम है उस पर हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं। तो ये जो हमारा इसका होता है फिफ्थ एंड होता है उस पर हमें इस प्लेस पे एक प्रकार का कैप देखने को प्राप्त होता है। और ये जो हमारा होता है एक तरह से कह सकते हैं वो कैप होता है, ये हमारा होता है वो सेवन हालांकि मेथिल गुइनोसिन ट्राइफॉस्फेट का हमारा सिंपली ये कैप होता है। और ये जो यहाँ पे कैप होता है ये हमारे जो होते हैं mRNA होते हैं उनकी हाइड्रोलिसिस को यहाँ पे सिंपली प्रिवेंट करने का यहाँ पे एक तरह से वो काम करता है, जो कि हमारा हम कह सकते हैं कि फाइव एक्सो जो हमारे वो न्यूक्लियसेस होते हैं उनके थ्रू हमारे mRNA की जो हाइड्रोलिसिस है उसको सिंपली प्रिवेंट करने का काम करता है। उसके बाद में अगर हम लोग जो हमारे mRNA है उनके अगर एक तरह से बारे में बात करते हैं तो ये हमारी जो प्रोटीन की सिंथेसिस होती है उसमें एक तरह से उसका वो रिकॉग्निशन में भी ये हमारे ये ये जो हमारा कैप है ये यहाँ पे इन्वॉल्व होता है। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो भी हमारा ये यहाँ पे एक तरह से कैप है ये हमारे जो mRNA है उनकी हाइड्रोलिसिस को भी यहाँ पे रोकता है और जो हमारा प्रोटीन सिंथेसिस है उसके लिए जो हमारे Messenger RNA है उनको वहाँ पे वो रिकॉग्नाइज करने के लिए भी ये काम करता है। उसके बाद में अगर हम लोग स्ट्रक्चर पे इस प्लेस पे आते हैं तो अगेन जो इसका हमारा यहाँ पे होता है कह सकते हैं वो थर्ड हमारा वो टर्मिनल एक तरह से एंड होता है हमारे mRNA का, उस पर हमें वहाँ पे जो हमारा एडिनाइलेट का वो रेसिड्यू होता है वो, वो जिसमें हमारे अप्रॉक्सीमेटली 20 से यहाँ पे वो 250 हमारे वो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होते हैं और इनको हम लोग यहाँ पे कहते हैं पॉली ए टेल के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो ये जो हमारा स्ट्रक्चर है अगर हम लोग इसमें यहाँ पे एक तरह से देखते हैं तो इस प्लेस पे हमें अप्रॉक्सीमेटली वो 20 से लेके वो 200 जो 50 हमारे न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो जो कि हमारे जो होते हैं एडिनाइलेट के जो हमारे जो रेसिड्यू होते हैं जो जिनको हम लोग पॉली ए टेल के नाम से भी इंडिकेट करते हैं वो हमें अपने RNA के जो हमारा थर्ड टर्मिनल एंड है उस पर हमें सिंपली देखने को प्राप्त होते हैं। और ये जो हमारी होती है पॉली ए टेल होती है ये हमारे mRNA को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करने का सिंपली काम करते हैं, स्थिरता प्रोवाइड करने का यहाँ पे काम करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से बात करते हैं तो जो हमारे होते हैं mRNA के यहाँ पे होते हैं एक तरह से मॉलिक्यूल्स होते हैं उसमें जो हमारा होता है वो सिक्स हमारा वो मिथिल होता है एडनाइलेट, वो हमें अपने इंटरनल स्ट्रक्चर में उसका एक तरह से हम कह सकते हैं, कह सकते हैं कि जो हमारे होते हैं मॉडिफाइड हमारे वो बेसेज होते हैं, वो हमें यहाँ पे अपने इंटरनल स्ट्रक्चर में सिंपली हमें देखने को प्राप्त होते हैं। अब हम लोग यहाँ पे अपने Transfer RNA के बारे में बात कर लेते हैं, जिसको हम लोग tRNA के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जो हमारे ट्रांसफ़र यहाँ पे आरएनए होते हैं या हमारे जो tRNA होते हैं, इनको हम लोग सॉल्युबल आरएनए के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। और ये जो हमारे होते हैं ट्रांसफ़र हमारे आरएनए के जो यहाँ पे मॉलिक्यूल्स होते हैं, उनके अंदर हमें अप्रॉक्सीमेटली इकहत्तर से अस्सी न्यूक्लियोटाइड्स देखने को प्राप्त होते हैं। और जो हमारे होते हैं अधिकतर tRNA, उसमें हमें अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे पचहत्तर न्यूक्लियोटाइड्स देखने को प्राप्त होते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं कि जो हमारे tRNA होते हैं उनका जो हमारा मॉलिकुलर वेट है वो अप्रॉक्सीमेटली पच्चीस हज़ार डाल्टन के आसपास हमें देखने को प्राप्त होता है। और हमारा जो tRNA है इसका जो स्ट्रक्चर है इसको एक हमारे साइंटिस्ट थे होली, उन्होंने पहली बार इलूसिडेट करने का एक तरह से काम किया था। और इस कंडीशन में इन, इन्होंने जो हमारा होता है tRNA उसके स्ट्रक्चर में एक तरह से कहा था कि इसमें हमें बेसिकली मेनली चार आर्म देखने को प्राप्त होते हैं। और ये, ये जो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारे ये आर्म होते हैं उसमें हमारा जो सबसे पहला आर्म है that is called the acceptor arm. तो अगर हम लोग जो हमारा एक्सेप्टर आर्म होता है उसके बारे में बात करते हैं तो ये जो हमारा एक्सेप्टर आर्म होता है ये इस प्लेस पे जो हमारा सी सी ए का हमारा सीक्वेंस है उससे हमें उसका वहाँ पे कैप्ड देखने को प्राप्त होता है। जो हमारा होता है फिफ्थ टू थर्ड हमारा वहाँ पे कार्बन होता है, वहाँ पे हमें सी सी ए का जो कैप है वो अपने एक्सेप्टर आर्म में देखने को प्राप्त होता है। तो ये जो हमारा है आरएनए या हमारा tRNA है उसके अगर डायग्राम के बारे में बात करते हैं तो ये हमारा इसका एक्सेप्टर आर्म होता है और इसके ऊपर जो यहाँ पे हमारी कैप होती है वो हमारा, हमारा सी सी ए की जो कैप है वो हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होती है। और ये जो हमारे सी सी ए हैं ये हमारे जो हमारे अमीनो एसिड्स हैं उनको यहाँ पे एक तरह से प्रोवाइड करने का काम करता है। तो अगर हम लोग एक तरह से इस प्लेस पे अगर हम लोग यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारा यहाँ पे एक्सेप्टर हमारा आर्म होता है वो हमारे जो अमीनो एसिड्स होते हैं उनसे हमारा जो tRNA है उसको अटैच करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके बाद में जो हमारा दूसरा आर्म है that is called the anticodon arm. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है कि ये जो हमारा आर्म होता है इसके अंदर हमें हम कह सकते हैं थ्री जो हमारे स्पेसिफिक न्यूक्लियोटाइड बेस होते हैं वो इस प्लेस पे देखने को प्राप्त होते हैं और इसीलिए ये हमारा एंटी कोडॉन जो हमारा आर्म है वो यहाँ पे कहलाता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि ये जो हमारा होता है एंटी कोडॉन हमारा आर्म होता है, जिसमें तीन स्पेसिफिक हमारे न्यूक्लियोटाइड जो बेस है वो हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होते हैं। तो ये हमारा जो होता है mRNA होता है, उसका जो हम, हम कह सकते हैं वो ट्रिपलेट हमारा वो कोडॉन है, उसको वहाँ पे वो रिकॉग्नाइज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल सिंपली होता है। तो जो हमारा mRNA होता है उससे जो, जो उसको वहाँ पे वो रिकॉग्नाइज प्रॉपरली एक तरह से करने के लिए, उसको वहाँ पे एक तरह से पहचानने के लिए हम यहाँ पे सिंपली कह सकते हैं कि हमारे तीन स्पेसिफिक जो न्यूक्लियोटाइड बेस है जिसको हम लोग एंटी कोडॉन कहते हैं वो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होता है। तो आइए इसको स्ट्रक्चर में हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि इस प्लेस पे ये हमारा है एंटी जो कोडॉन आर्म है वो हमें यहाँ पे जो है वो देखने को प्राप्त होता है और यहाँ पे वो तीन स्पेसिफिक जो हमारे न्यूक्लियोटाइड बेस है वो हमें यहाँ पे जो है देखने को प्राप्त होते हैं। ये हमारे जो वहाँ पे अलग-अलग हमारे mRNA है उनका जो हमारा वो ट्रिपलेट हमारे वो कोडॉन है उनसे वहाँ पे अगर वो वहाँ पे मैच करते हैं तो फिर उनके साथ में अटैच होते हैं और प्रोटीन जो सिंथेसिस है उसमें पार्टिसिपेट करने का काम करते हैं। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे अगला आर्म है that is called the D arm. अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हमें यहाँ पे हमारा जो होता है वो डाईहाइड्रोक्सी हमारा यूरिडीन है वो हमें अपने स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है, जिसके कारण कि इसको हम लोग सिंपली डी आर्म के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या है कि जो हमारा ये आर्म है that is called the D arm और इसमें हमें यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे कह सकते हो वो पी यू है वो जो कि कहलाता है हमारा जो ये कहलाता है वो डाईहाइड्रोक्सी हमारा होता है, कह सकते हैं कि यूरिडीन है वो हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है, जिसके कारण कि हम लोग इसको सिंपली डी आर्म के नाम से इंडिकेट करते हैं। उसके बाद में यहाँ पे जो हमारा है अगला आर्म वो है हमारा that is called the वो टी साई सी आर्म, इसको हम लोग सिंपली यहाँ पे कहते हैं। तो इसमें जो हमारा होता है कह सकते वो थाइमीन है वो हमें अपने स्ट्रक्चर में देखने को यहाँ पे एक तरह से प्राप्त होता है। जो हमारा वो स्यूडो हमारा होता है यूरेडीन वो हमें अपने स्ट्रक्चर में देखने को प्राप्त होता है और जो हमारा सी है जो हमारा साइटोसिन है वो हमें अपने स्ट्रक्चर में यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। और इस कंडीशन में जो हमारा होता है यहाँ पे स्यूडो यूरिडीन है उसको हम लोग यहाँ पे जो हमारा साई है या जो हमारा ये सिंबल है उससे हम लोग इसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करने का काम करते हैं। तो इसके जो हमारा वीडियो था उसको स्टार्ट करने से पहले ही हम लोगों ने बात किया था कि जो हमारा डीएनए है उसमें क्या होता है कि उसमें जो हमारा होता है वहाँ पे होता है पायरिमिडीन, वो हमारा वहाँ पे होता है that is called the thymine, और जो हमारा आरएनए है उसमें जो हमें पायरिमिडीन देखने को प्राप्त होता है that is the uracil. तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे एक्सेप्शनली हमें यहाँ पे जो थाइमिन है वो अपने आरएनए में भी यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में जो है, हाँ, इसीलिए हम लोग इस आर्म को टी साई सी आर्म के नाम से इंडिकेट करते हैं। उसके बाद में यहाँ पे हमारा एक आर्म और होता है that is called the variable arm. तो ये जो हमारा इस प्लेस पे आर्म है ये हमारा सिंपली वेरिएबल आर्म इस प्लेस पे एक तरह से कहलाता है। और इस कंडीशन में जो हमारा एक तरह से ये आर्म है ये हमें हर टी आर एन ए में अलग-अलग देखने को प्राप्त होता है और इसके कारण हम लोग अपने जो टी आर एन ए है उसको दो क्लास में सिंपली क्लासीफाई करने का काम करते हैं। तो इस प्लेस पे जो हमारा होता है वेरिएबल आर्म होता है उसकी जो हमारी यहाँ पे वेरिएबिलिटी होती है उसके कारण हम लोग जो हमारे टी आर एन एज होते हैं उनको यहाँ पे दो कैटेगरी में क्लासीफाइड सिंपली करने का काम करते हैं। इसमें जो हमारा सबसे पहला है that is called the class one T arm ये हमारा होता है। और अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा जो, अ, टी आर एन ए है उसका जो हमारा मोस्ट प्रो, अ, डोमिनेंट फॉर्म होता है, सबसे जो हम कह सकते हैं वो ज़्यादा, अ, वहाँ पे पाया जाने वाला जो आर्म, अ, हमारा फॉर्म होता है, क्लास होता है या कैटेगरी होती है, वो हमारा यहाँ पे class one T R N as यहाँ पे होते हैं। और ये अबाउट यहाँ पे जो हमारा होता है टी आर एन ए उसका पचहत्तर परसेंट हमें देखने को प्राप्त होते हैं। और इसमें अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इसकी जो हमारी लेंथ होती है क्लास वन टी आर्म्स की जो हमारी यहाँ पे जो होती है लेंथ वो हमारी three to five base pair हमें देखने को प्राप्त होती है। तो डीएनए में भी हम लोगों ने बात किया था कि जो हमारा डीएनए है उसका जो स्ट्रक्चर का हमारा एक तरह से वो लेंथ होता है, उसका जो हमारा होता है एक तरह से मेजरमेंट, उसकी जो हमारी बेसिक यूनिट है वो क्या होती है, बेस पेयर, जिसको हम लोग बीपी से यहाँ पे इंडिकेट कर सकते हैं। तो इसमें जो हमारे आरएनए है उसमें हमारा जो होता है एक तरह से कह सकते हैं बेस पेयर है, वो हमें यहाँ से तीन से पाँच बेस पेयर की लेंथ हमें अपने क्लास वन टी आरएनए में देखने को प्राप्त होती है। उसके बाद में हमारा दूसरा है that is called the class two T RNA. अगर इसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा आर्म है उसकी जो हमारी लेंथ है वो यहाँ पे thirteen to twenty base pair हमें देखने को प्राप्त होती है। अब हम लोग इस प्लेस पे जो हमारा अंतिम है that is called the ribosomal RNA, उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे होते हैं Ribosomal RNA होते हैं, या हम लोग सिंपली इसको RRNA के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे वो राइबोसोम्स जो हमारे होते हैं वो हमारी जो प्रोटीन सिंथेसिस है उसकी फैक्ट्री सिंपली यहाँ पे कहलाते हैं। और जो हमारे RRNA होते हैं ये इस प्लेस पे जो हमारे mRNA है और जो हमारा वो राइबोसोम है उससे जो हमारी होती है एक तरह से प्रोटीन की सिंथेसिस है, उसमें हमारा जो होता है mRNA और हमारा वो राइबोसोम की जो बाइंडिंग होती है उसमें एक यहाँ पे सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारे राइबोसोम है वो हमारी जो प्रोटीन सिंथेसिस है उसकी वहाँ पे एक तरह से फैक्ट्री होते हैं, और जो हमारे mRNA है और हमारे जो होते वो है एक तरह से वो राइबोसोम्स है उनकी आपस में जो बाइंडिंग है, जब प्रोटीन सिंथेसिस होती है तो जब हमारे mRNA हमारे वो राइबोसोम से वहाँ पे बाइंड होते हैं, तो उसमें हमारे rRNA एक वहाँ पे सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं। तो इस तरह से हम लोग अपने जो हमारे जो हमारे होते हैं वो Ribosomal RNA है, उन, उनकी क्वांटिटी हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही बात किया था कि वो हमें एक अच्छी खासी क्वांटिटी में हमारा जो यहाँ पे RNA है वो rRNA होता है अप्रॉक्सीमेटली 52 हमारा 80 परसेंट, और ये हमारी जो प्रोटीन की सिंथेसिस है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो I think so जो हमारा RNA का स्ट्रक्चर है वो आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। RNA और DNA में जो डिफरेंस है वो भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमारे mRNA, tRNA और rRNA आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.